हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय हिंदी के सप्ताह पच्चीस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है स्वतंत्रता की ओर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, उचित शब्द छांटकर खाली स्थान भरिए। तो बच्चों, यहाँ पर शब्द दिए गए हैं स्वतंत्रता। स्वतंत्रता का अर्थ होता है आज़ादी, दांडी, सत्याग्रह, साबरमती, चरखा। अब बच्चों, फर्स्ट है गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की के लिए लड़ रहे थे। किसके लिए? स्वतंत्रता के लिए। नेक्स्ट है गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात से पैदल चलते हुए नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुंचे। किस जगह पर पहुंचे? दांडी नाम की जगह पर। तो यहाँ पर लिखेंगे दांडी। नेक्स्ट है वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ के जुलूस निकालते हैं। किसके? सत्याग्रह के। तो यहाँ पर लिखेंगे सत्याग्रह। नेक्स्ट है आश्रम में सबको कोई ना कोई काम करना होता था। कहाँ पर? साबरमती आश्रम में। नेक्स्ट है वह एक पेड़ के नीचे बैठकर कात रहे थे। क्या कात रहे थे? चरखा। तो यहाँ पर लिखेंगे चरखा। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न है धनी कौन था और आश्रम में वह क्या काम करता था? तो बच्चों आंसर है धनी नौ साल का एक लड़का था जो बिन्नी की देखभाल का काम करता था। बिन्नी कौन थी? बिन्नी बच्चों बकरी थी। अब क्वेश्चन है आश्रम में किसकी योजना बन रही थी? तो बच्चों आंसर है आश्रम में गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नामक जगह पर समुद्र के पास नमक बनाने जाएंगे। तो आश्रम में यह योजना बन रही थी। नेक्स्ट है धनी कहाँ जाने की जिद कर रहा था? तो बच्चों आंसर है धनी दांडी यात्रा पर जाने की जिद कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है गांधी जी दांडी यात्रा पर क्यों जा रहे थे? तो बच्चों आंसर है गांधी जी आज़ादी की लड़ाई लड़ते हुए नमक को करमुक्त कराने हेतु दांडी नमक बनाने जा रहे थे। नेक्स्ट है गांधी जी ने धनी को आश्रम में ही रहकर क्या करने के लिए कहा? तो बच्चों आंसर है गांधी जी ने धनी को आश्रम में ही रहकर बिन्नी की देखभाल करने को कहा। अब बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों को उनके सही अर्थ से मिलान करिए। तो बच्चों फर्स्ट है सत्याग्रह। सत्य के लिए आग्रह, सत्य पर डटे रहना, जिसका अर्थ होता है, तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है अहिंसा। अहिंसा का क्या अर्थ होता है? किसी प्राणी को नुकसान ना पहुंचाना। तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है चरखा। तो बच्चों इसे किससे मैच करेंगे? एक यंत्र जिससे सूत काटा जाता है। तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। खादी, हाथ या करघे की सहायता से सूत से बना कपड़ा, खद या फिर खद्दर। तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। अब प्रश्न है बच्चों, गांधी जी ने धनी को समझाया कि वह आश्रम में रहकर भी देश की सेवा कर सकता है। आप भी सोचकर बताइए कि आप क्या-क्या काम करके देश की सेवा कर सकते हैं। एक वीडियो बनाकर अथवा लिखकर अपनी बात शेयर करें। तो बच्चों आंसर है हम पढ़ लिख कर सिपाही, डॉक्टर, अफसर आदि बनकर देश की सेवा कर सकते हैं। और क्या बनकर कर सकते हैं? नई नई तकनीकों का आविष्कार करके देश की उन्नति में भागीदार बन सकते हैं, देश को स्वच्छ बनाने में भागीदार बनकर देश की सेवा कर सकते हैं। तो बच्चों, आप अन्य तरीके भी यहाँ पर लिख सकते हैं कि आप किस तरीके से देश की सेवा कर सकते हैं। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.